Hello dear parents, today I am going to tell you a simple and fun fine motor development exercise for your kids. Children can do this activity at home or in the classroom. इसके लिए चाहिए आपको सिंगल पीस वेस्ट न्यूज़पेपर। आप किसी भी साइज़ का ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि पहले आप स्मॉल साइज़ का पेपर लें। आप kite paper भी यूज़ कर सकते हैं। जी देखिए, ये kite paper है, ये बहुत ही कम रेट में आपको मार्केट में मिल जाएगा। एक रुपये में एक बड़ा पीस आ जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं एक्सरसाइज। यहाँ पे मैं एक स्मॉल पीस ऑफ पेपर ले रही हूँ और ये ध्यान रखना है आपको कि बच्चों का जो रिस्ट है वो टेबल पे टच करता हुआ होना चाहिए जब तक ये एक्सरसाइज चलेगी। तो देखिए, आप बच्चों को बोलेंगे कि पेपर को वो क्रम्पल करें, रिस्ट टच होना चाहिए टेबल पे, ये आपको ध्यान रखना है। और बच्चों के एल्बो और शोल्डर जो हैं बिल्कुल आराम की स्थिति में होने चाहिए। आपको बच्चों को बोलना है कि वो पेपर को अच्छे से दबाएं अपनी फिस्ट में लेकर के, इस तरह से, एक बार एक हाथ में, दूसरी बार दूसरे हाथ में। ये स्मॉल पीस के साथ हो चुका है। अब एक बड़ा पीस ऑफ पेपर लिया है, इसे भी हम इसी तरीके से क्रम्पल करेंगे दोनों हाथों से, पहले दोनों हाथों से, फिर उसके बाद एक एक हाथ से। और हर बार ये ध्यान रखना है कि जो रिस्ट है वो टेबल पे टच करती हुई हो। आप बच्चों को ये खेलने के लिए भी दे सकते हैं। अब बच्चों को इसे ओपन करने के लिए कहेंगे आराम आराम से, और इन्हें बोलेंगे कि वो अच्छे से इसे फैलाएं और फिर से एक बार उसे क्रम्पल करें। इस तरह से आपको ये दो तीन बार करवानी है एक्सरसाइज। एक बार फिर से ये दोहराएंगे हम एक बड़े पेपर के साथ में। बच्चे को हम देंगे और उसे बोलेंगे कि क्रम्पल करें और ध्यान रखें कि बच्चे की रिस्ट टेबल पे टच होनी चाहिए। दोनों हाथों को यूज़ करते हुए अच्छे से क्रम्पल करेगा, बॉल बनाएगा और उसके साथ चाहे तो वो खेल भी सकता है। ये देखिए, इसको अच्छे से क्रम्पल करना है। फिर इसे आप ओपन करवा के फिर से क्रम्पल करवा सकते हैं।
अगर आपका बच्चा तीन साल से कम उम्र का है तो मैं आपको बोलूँगी कि आप kite paper का इस्तेमाल करें। वो kite paper आप बच्चों को क्रम्पल करने के लिए दे सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको उसे ओपन करने के लिए भी कहना है और फिर से क्रम्पल करने के लिए कहना है। तो ये क्रिया दो या तीन बार आप आराम से करवा सकते हैं बच्चों से। इस एक्टिविटी को करने से बच्चों के fine motor skills develop होते हैं, यानी कि फिंगर मसल्स डेवलप होते हैं। This activity can help to children holding a pencil so they can write. ये जो पेपर क्रम्पल्ड हुए हैं, इससे आप चाहें तो कोई आर्ट पीस भी बना सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक माउस बनाया है बच्चों के लिए। आप भी ये बना सकते हैं। ये देखिए, एक माउस। तो आशा करती हूँ आपको ये पसंद आई होगी। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। Thank you.